हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज और एक नई वीडियो के साथ जो bolero pickup है जो सोमनाथ veravad गुजरात से हमारे पास काम में आई थी। इस गाड़ी का जो बॉडी था पीछे का वो पोल्ट्री का था और आगे का जो केबिन था वो ओल्ड मॉडल में था और इस गाड़ी को काफ़ी सारा जंग लग चुका था। तो पूरा जो आगे का केबिन है पूरा हम restore करके और पूरा टॉप मॉडल जाने के 2020 वाला इस गाड़ी को हम बना रहे हैं। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों मैं हूं Anwar लोहार, स्वागत है आपका Anwar ASP YouTube channel में। दोस्तों मैं हूं gujrat kutch bhuj से। अगर आप हमारे WhatsApp Group में ज्वाइन नहीं हुए हो तो दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, आप WhatsApp Group में ज्वाइन हो सकते हो। इसी के साथ अगर आपको हमारे व्हाट्सअप नंबर चाहिए तो नंबर जो आपको डिस्प्ले पर आ रहे हैं वो हमारे व्हाट्सअप नंबर है, आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हो। तो दोस्तों ये जो गाड़ी है इस गाड़ी का पहला पार्ट आ चुका है। जब ये गाड़ी हमारे पास आई थी उसका पूरा मैंने वॉकराउंड दिखाया था। इसके बाद जो बॉडी का काम वो भी मैंने आपको दिखाया था। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगी। इसी के साथ दोस्तों आज और जो काम था वो हो चुका है कंप्लीट, मतलब कि इस गाड़ी में जो बॉडी का काम था वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद गाड़ी आ गई हमारे पेंट जॉब में। इस गाड़ी में जो भी बॉडी का काम हुआ है वो आपको दिखाऊंगा। इसके बाद पेंट का जो काम होगा वो आपको तीसरे पार्ट में देखने को मिलेगा। जैसा काम होता रहेगा मैं आपके लिए वीडियो बनाता रहूंगा और ये वीडियो मैं आपको इसीलिए दिखाता हूँ ये सब बॉडी का काम, पेंट का काम, ताकि आप लोगों को कुछ नॉलेज मिले। मतलब कि आप मेरे पास नहीं, मतलब किसी और के पास आप काम करो रहे हो तो ये वीडियो बताना उसको और बोलना कि इस तरह से हमें काम करना है, ये आपको नॉलेज मिले, मैं इसलिए वीडियो बनाता हूँ। हमारे जो सब्सक्राइबर, जो हमारी जो फैमिली है वो एक लाख करीब होने वाली है। तो दोस्तों मैं आपको अच्छी तरह से और अच्छा काम दिखा रहा हूं ताकि आप लोगों को कुछ नॉलेज मिले। इसी के साथ दोस्तों जो मेरी पूरी फैमिली है जो अस्सी हज़ार तक पहुंच चुकी है और लाख तक जल्द पहुंचने वाली है। और ये हमारे जो सब्सक्राइबर हैं, किसी के पास गाड़ी है अभी लेने वाले हैं, कोई ऐसा है जो बॉडी काम करता है, कोई पेंट का काम करता है, कोई किसी को हमारी वीडियो अच्छी लगती है, ये सब हमारी वीडियो देखते हैं। तो कोई ऐसा भी है जो इसका बॉडी का काम करवाने वाला है और यूट्यूब पे सर्च कर रहा है, उसको पता नहीं है किस तरह से बॉडी का काम होता है, इसलिए दिखाता हूँ। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, पहले वीडियो को देखते हैं। दूसरा पार्ट है ये, पहला पार्ट आ चुका है, ये दूसरा पार्ट है और तीसरा पार्ट जब काम आगे स्टार्ट होगा ऐसे मैं बनाता रहूँगा। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो वाइपर वाला पैनल है वो हमने निकाल दिया। इसके बाद नया डालेंगे, वो वीडियो में आपको आगे दिखाएंगे। दोस्तों डोर वगैरह और आगे का जो मडगार्ड वगैरह है वो हमने पहले पार्ट में आपको दिखाए थे जो इसका काम हुआ था। इसके साथ यहाँ पर वाइपर वाला जो पैनल है उसको न्यू डलेगा। इसके बाद जो अंदर से डैशबोर्ड वगैरह उसको हमने निकाल दिया है, जो भी अंदर जंग होगा वो भी इसका काम हो जाएगा कंप्लीट। इसके बाद आपको मैं दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो आगे का जो लुक है वो हमने कंप्लीट कर दिया है, मतलब कि आगे का लुक टॉप मॉडल में कन्वर्ट हो चुका है और बम्पर बाकी है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जो गैस वेल्डिंग का काम है वो चालू है। जो पार्ट पहले से ख़राब है उसको पूरा कटिंग करके फिर इसका नया डालते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे अमजद भाई है वो काम कर रहे हैं, वो आपको दिख रहे हैं। अमजद भाई ने हमारे पूरी गाड़ी में काम किया है। इसके बाद जो काम होगा वो आपको आगे दिखाऊंगा।
इसी के साथ दोस्तों जो वाइपर वाला पैनल फिट हो चुका है, इसके बाद टॉप का जो भी जंग वगैरह था वो भी हमने निकाल दिया है। जहाँ पर जो जंग थी उस पार्ट को न्यू डाल दिया है और इसमें गाड़ी में अभी 50 परसेंट काम हो चुका है। नीचे वगैरह भी जो जंग था वो भी निकाल दिया है। इसी के साथ आगे जो वाइपर वाला पैनल वो भी हो चुका है कंप्लीट। इसी के साथ आपको आगे जो लाइटिंग वाला काम बताऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों जो आगे की लाइट है वो हमने सेटिंग के लिए ओल्ड वाली लाइट लगाई है। और अभी आप देख सकते हो ऊपर जो घिसाई वगैरह का काम है वो चालू है। हमारे अमजद भाई है वो घिसाई का काम कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जो फिनिशिंग है, जो काम होता है, इसके बाद फिनिशिंग भी की जाती है, जो ग्राइंडर वगैरह से पूरी घिसाई करके हम काम पूरा कंप्लीट करते हैं। मतलब कि इसमें गाड़ी में अभी फिफ्टी परसेंट काम हो चुका है कंप्लीट। इसी के साथ दोस्तों ये जो डीजल टैंक है इसको भी चेंज करना है, क्योंकि इस डीजल टैंक को भी काफ़ी सारा जंग लग चुका है, तो इसको भी चेंज करेंगे। और इसमें जो भी पार्ट जो डलेगा वो जेन्युइन ओरिजिनल हम डालने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हो महिंद्रा एंड महिंद्रा के पार्ट्स हैं और जेन्युइन पार्ट हम लेके आए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका टैंक भी कंप्लीट आ चुका है, वो फिटिंग के बाद आपको ज़रूर दिखाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो वायरिंग है गाड़ी का वो भी हम बाहर निकालेंगे, क्योंकि इस केबिन को पूरा अंदर से पेंट करना है तो वायरिंग ख़राब हो जाती है, इसीलिए पूरा इस गाड़ी का वायरिंग है वो बाहर निकालेंगे। इसके बाद जब गाड़ी कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद फिर नए से वायरिंग कंप्लीट करके डालेंगे। तो दोस्तों फाइनली गाड़ी हमारे पास आ चुकी है, मतलब कि इस गाड़ी का जो बॉडी का काम था वो कंप्लीट हो चुका है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो आगे का लुक है टॉप मॉडल वाला, ये गाड़ी पहले ओल्ड मॉडल में थी, मतलब कि इस गाड़ी में जो बॉडी का जो काम था वो कंप्लीट हो चुका है। अभी ये गाड़ी हमारे पास पेंट जॉब में आ चुकी है, मतलब हमारे गैरेज में आ चुकी है कंप्लीट। अभी इस गाड़ी में पेंट का काम शुरू होगा। इसी के साथ दोस्तों इस गाड़ी का थोड़ा सा आपको मैं वॉक राउंड दे दूं ताकि आप लोगों को पूरा नॉलेज मिले इस गाड़ी के बारे में। और बॉडी का जो भी काम था वो कंप्लीट हो चुका है। अगर बॉडी का काम आपको अच्छा लगा हो तो भाई वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर कर देना, और जिसके पास ऐसी बोलेरो अगर उसको रिस्टोर करनी है उसको भी शेयर ज़रूर कर देना। दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। इसी के साथ दोस्तों पीछे का काम आपको बताऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो टैंक था वो हमने चेंज कर दिया है। इसी के साथ इस गाड़ी का जो वायरिंग वगैरह था वो भी हमने निकाल दिया है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो अंदर से मतलब कि इसका डैशबोर्ड वगैरह ऊपर का जो हुड वगैरह था वो भी हमने निकाल दिया। इसमें टॉप मॉडल वाला वो डालेंगे और डैशबोर्ड भी उसको पूरा कलर करेंगे। अंदर से आपको थोड़ा वॉक राउंड दे दूँ इस गाड़ी का ताकि आप लोगों को पूरा जानकारी मिल सके। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों पूरा जो काम था बॉडी का वो कंप्लीट हो चुका है। इसी के साथ दोस्तों इस गाड़ी में अंदर से पूरा काम करेंगे, मतलब इसका अंदर से भी आपको कुछ वॉक राउंड दिखाऊंगा बाद में। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो बोनट वगैरह था वो हमने निकाल दिया है, क्योंकि पेंट करने में बोनट निकालना पड़ता है। इसी के साथ दोस्तों देखो यहाँ पर के गाड़ी मतलब कि इसका जो केबिन था वो टॉप मॉडल में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पर इसका जो पोल्ट्री का बॉडी है वो भी पड़ा है, मतलब कि ये गाड़ी हमारे पास सोमनाथ वेरावल से आई है, अजरी पोल्ट्री फार्म लिखा हुआ है वेरावल।
और इस बॉडी को भी पूरा कलर करेंगे, जो पोल्ट्री का बॉडी है वो भी कलर करेंगे। इसी के साथ ऊपर हमने एक इसका डैशबोर्ड वगैरह रखा हुआ है, इसको भी हम टॉप मॉडल में कन्वर्ट करने वाले हैं। और इसमें यहाँ पर इसके छोटे छोटे पार्ट पड़े हैं, इसको भी पेंट करेंगे टॉप मॉडल वाला। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो इसका टैंक था वो भी चेंज कर दिया है दोस्तों। इसी के साथ जो काम था वो कंप्लीट हो चुका है। आगे आपको मैंने केबिन भी बताया कि कंप्लीट हो चुका है, बॉडी काम, अभी पेंट का काम शुरू होगा। इसी के साथ दोस्तों अभी मैं थोड़ा मेरी गैरेज का भी वॉक अराउंड दे दूं ताकि आप लोगों को पता चले कि किस तरह से पूरा पेंट का काम होता है। यहाँ पर हमारे पास एक मैक्स पिकअप पड़ी है, इसको भी पूरा रिपेंट करना है, बॉडी काम हो गया है। यहाँ पर और एक गाड़ी पड़ी है जो प्लाईवुड की बॉडी बनी हुई है, इसको भी पेंट करना है। तो देख सकते हो यहाँ पर कि प्लाईवुड का बॉडी पेंट करेंगे, नीचे भी पूरा पेंट करेंगे। और ये सब फुल कलर में पड़ी हुई है। यहाँ पर और एक गाड़ी हमारे पास पड़ी है, इसको भी पूरा पेंट करने वाला है। इसके ऊपर जो बॉडी बनी हुई है वो बनी हुई है पूरी गैल्वेनाइज बॉडी, और नीचे भी पूरा इस गाड़ी को पूरा रिपेंट करने वाले हैं। यहाँ पर जो गाड़ी पड़ी है इसको भी पूरा रिपेंट करने वाले हैं। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर और एक हमारे पास छोटी bolero pickup पड़ी है, इसको भी पेंट करने वाले हैं। इस पर अभी पुट्टी का काम है वो चालू है, मतलब कि ऊपर जो हमने जो लकड़ी का बना उस पर पुट्टी लगा दी है। और इसका अभी जो काम होगा वो पेंट का वो भी आपको वीडियो में बताएंगे, जब हमें टाइम मिला तो इस गाड़ी पे वीडियो बनाएंगे। यहाँ पर मैक्स पिकअप पड़ा है और इस गाड़ी को भी पूरा पेंट करना है, रिपेंट के लिए हमारे पास आई है, बॉडी काम कंप्लीट होके। और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर एक bolero pickup पड़ा है, इसका भी बॉडी है वो लकड़ी का बना हुआ है। यहाँ पर एक बोनट पड़ा हुआ है, आगे पूरा केबिन हमने बंद कर दिया है ताकि कलर से ख़राब ना हो। इसी के साथ दोस्तों पीछे आप देख सकते हो, मतलब कि ये पूरा बॉडी लकड़ी का बना हुआ है। और ये पूरा हमारा गैरेज का वॉक राउंड आपको मैंने बताया। यहाँ पर यूट्यूब का लोगो लगा हुआ है और हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारा काम पड़ा है आप सबकी दुआओं से। तो दोस्तों आपको मैंने बताया कि इस गाड़ी का जो काम था वेरावल सोमनाथ, इसका बॉडी का काम कंप्लीट हो चुका है। मतलब कि आगे जो वीडियो आएगी वो पेंट के बारे में आएगी। तो भाई वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना। मिलेंगे तीसरे पार्ट में जल्द से जल्द।